इसके बाद हम करेंगे एक्सरसाइज 11 डी सब्ट्रैक्ट है, सब्ट्रैक्ट। तो क्वेश्चन नंबर वन है four point two minus two point one, two minus one one, four minus two two, यानी टू पॉइंट वन इसका आंसर है। तो नेक्स्ट है इसमें hundred point two one eight minus forty eight point two four four, eight minus four four, eleven minus four ten, eleven seven आ गया, यहाँ वन रह गया। तो यहाँ ज़ीरो है, यहाँ से हम नहीं ला सकते हैं, तो इसको यहाँ से लाएंगे, पहले ये टेन बन गया, यहाँ से लाएंगे इसको, ये नाइन रह गया, यहाँ से इसको लाएंगे तो ये नाइन रह गया। तो इलेवन में से two nine, nine minus eight one, nine minus four five, तो five one point nine seven four, यहाँ थ्री के बाद पॉइंट है, यहाँ भी थ्री के बाद पॉइंट आएगा। उसके बाद हम करेंगे find the difference between one three point five minus five point nine, minus करेंगे, फाइव में से नाइन नहीं होता है तो ये फिफ्टीन बन गया, फिफ्टीन माइनस नाइन सिक्स आ गया, यहाँ टू रह गया, यहाँ से टू लाएंगे, इधर ट्वेल्व में से फाइव माइनस करेंगे सेवन, तो सेवन पॉइंट सिक्स इसका आंसर आ गया। उसके बाद हम करेंगे नेक्स्ट करेंगे हम workout in your notebook, जो बुक में आपके दिया हुआ है वो वाला करेंगे, and fill in the blanks, and fill in the blanks. देखिए ए पार्ट है आपका two point three five plus three point one eight is equal to, करेंगे हम इसमें पहले देखिए five point five three minus two point three five, ये आ गया। यहाँ से करेंगे इसको, ये थर्टीन में से फाइव माइनस किया एट, फोर में से थ्री माइनस किया वन पॉइंट, यहाँ फाइव माइनस टू थ्री, तो ये हम इस तरह से करेंगे three point eighteen plus two point three five, तो इसको प्लस करेंगे thirteen three four five point three plus two five, तो फाइव पॉइंट फाइव थ्री आ गया इसमें आंसर, तो फाइव पॉइंट फाइव थ्री इसका आंसर बन गया। तो बच्चों शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।